तो आज की इस बेबी हेल्थ गाइड वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि एक साल के कम उम्र के बच्चे को आप क्या खिलाएं जब हमारा नवजा शिशु एक साल से कम उम्र का होता है तो हमें उसकी डाइट में किन-किन चीजों को शामिल करना चाहिए तो आईए देखते हैं हमारे इस वीडियो को नए नए माता पिता इस बात से हमेशा परिशान रहते हैं कि अपने शिशु को ऐसा क्या खिलाएं जो उसके लिए पोश्टेख हो यह कोई असान काम नहीं है इसलिए आज हम आपको बताएंगे कि शिशु जब एक साल का भी ना हुआ हो तो उसे आहर में क्या देना चाहिए कैसा होना चाहिए शिशु का डाइट प्लान कई बार लोग बच्चों को कुछ भी उल्टा सीधा खिला देते हैं जिसका परिणाम काफी घातक हो जाता है एक साल से कम उम्र का शिशु काफी नाजुक होता है इसलिए अगर आप नए माता-पिता बने हैं तो आपको शिशु के आहर को लेकर बिल्कुल भी ध्रमित नहीं होना चाहिए क्योंकि हम आपके साथ हैं आप शिशु के खाने में प्यास की छोटी मात्रा मिला कर खिला सकती है इससे इंफेक्शन नहीं होता प्यास में एंटिबेक्टिरियल गुण होते हैं जो कई सारे इंफेक्शन को दूर रखते हैं टिप नमबर 2 पालक पालक में धेर सारा आइरन होता है और वे रेड बलड सेल्स का निर्माड करता है यह बढ़ते बच्चे के लिए बहुत जरूरी आहार है टिप नमबर 3 साबुत अनाज शिशु के अहार में साबुत अनाज पका कर मिलाएं इससे पेट के रोग जैसे कबज और आपच दूर होती है टिप नमबर 4 अन्डे उबले हुए अन्डे या फिर अन्डे की भूजी बच्चे को खिलाने से उसको प्रोटीन मिलेगा और उसमें एनरजी आएगी टिप नमबर 5 ओर्ट्स बच्चे को ये रेगुलर खिलाया जा सकता है इसमें धेर सारा प्रोटीन, फाइबर और कार्बो हाइडरेट होता है जो बेबी को एनरजी प्रदान करता है टिप नमबर 6 सेब सेब को आप मसल कर बच्चे को दे सकती है इसमें धेर सारा एंटी आक्सिडन्ट होता है जो बच्चे की स्केन के लिए अच्छा होता है और उसे एनरजी से भी भरता है टिप नमबर 7 सिट्रस वाले फल ऐसी फलों में संत्रे मौसम भी आदी आते हैं यह फल विटामिन से भी भरे होते हैं और बच्चों को कई रोगों से दूर रखते हैं तो आज हमने जाना एक साल के कम उम्र के बच्चे को क्या क्या खिलाना चाहिए ऐसी ही और वीडियो सेखने के लिए सब्सक्राइब करें बेबी हेल्थ गाइड चैनल को अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक एड शेयर इट विए फिर फ्रेंड तिल एं टे कियर ओफ यूबॉर्ण बेबी थेंक यू